अज फिर एक बार आपका स्वागत करते हैं टैग टीवी स्टूडियो से जो के ट्रॉंटो अंठेरियो कैनेडा में स्थापित हैं और हर बार की तरह ताहिर गोरा साथ मेरे साथ हैं आज कुछ बड़े इंपॉर्टन्ट इशूस हैं जिनकी ओपर हम बात करेंगे सबसे पहले आज 31 अक्टूबर है तो मैं जरूर अपनी शर्धानजली देना चाहता हूँ स्वरगिय श्रीमती इंदरा गांधी जिन्होंने 1971 में एक इस तरीके से अपनी आर्मी के थरू वार ल एक रेकड है और मैंने ये सुना है मुझे पता नहीं कि जितने भी बड़ी बड़ी इंस्ट्यूशन हैं जहां पर आर्मी को ट्रेनी मिलती है वहां पर ये कार्ड जरूर सिखाया जाता है कि किस तरीके से 91,000 आर्मी के लोगों को उन्होंने सरेंडर कराया था तो मेरी पू बहुत बड़ा इशू जो है आज सॉल हुआ है मैं ये समझता हूं कि 1948 में यानि कि 71 एर्ज के बाद जो शिरी जुहारला नहरू जो के परधान मंत्री भी थे और इंद्रा गांदी के पता जी भी थे उन्होंने जो गलती की उस वकत उस गलती को सुधारने में 71 एर्ज लग जब पाकिस्तानी आर्मी ने कश्मीर अजादी के बाद किश्मीर के ओपर हमला किया तो उस वकत जो हिंदोस्तान की आर्मी थी उसने बचाया और उस वकत के जो जनरल है उन्होंने बकायदा अपनी कताब में में लिखा बाद में ब्यान में भी दिया कि मैंने नहरू जी को सुगेस्ट किया था कि हमें 48 आवर दो और जो बाकी का पाकिस्तान के पास इस वक्त किश्मीर है वो भी हम हासल कर लेंगे लेकिन नहरू साब के दमाग में पर नहीं क्या बात थी उन्हों ने उस वक्त उस किश्मीर को वहीं पैसीज वायर करके लड़ाई को रोक दिया वो ए अबर्म बन गया वो एक मैं यह कहता हूं कि ग्रेजिंग ग्राउंड बन गई पाकिस्तान के जो टेरोरिस्ट हैं उनके लिए और उन्हों ने वहां पर बहुत ही ज्यादा नुक्सान किया पिशले सतर साल में यह मुदी साब की गौर्मिन जब दोबारा बनी देखिए यह समझता हूं कि बनता भी है जब यह 370 कोपालिया में पेश किया गया तो तक्रीबन मैं यह कह सकता हूं 90% पार्टिज ने इसका स्वागत किया और इसको एप्रूव किया यह उस वकत बना कि 370 को खतम करके जो एक जम्मू कुश्मीर लदाक की एक टेरिटरी थी उसको अ आलेडी जो लेटिनिन्ट गुवर्नर वह पर पॉइंट की है उन्होंने अपनी स्वेरिंग सेरिमनी कर लिया है जी कल लदाक के लेटिन्ट गुवर्नर भी बन गए और जमू किश्मीर के लेटिन्ट गुवर्नर भी बन गए और आज कि तरीए फ surprise में 31 October मेर रहा आने वाल historians के लिए कि आज जमू कश्मीर और लड़ा का complete विले जिस वो कहते हैं complete आपस में मर्ज हो जाना वो आज complete हुआ है और इसका क्या effect होगा पाकिस्तान ने 370 abrogation के बाद इमरान खान का एक ही agenda था दुनिया में जा के चला चला कर कहा कि ये कश्मीर के साथ बड़ी ज्यादती मैंने तो यहां तक उनका बयान सुना पूछूँगा मैं ताहिड साब से कि अमरान खान साब ने रोते हुए ये कहा कि मुझे तो दुनिया के उपर बहुत रोना आता है कि एक 8 million लोगों को उन्होंने कैदी कर रखा कोई उसकी तरह बात नहीं करता अरे वो तो 8 million आपने त उसके बाद चाइना का रेक्शन वही है जो हमेशना होता है क्योंकि चाइना ने 25% of that land किश्मीर की land पाकिस्तान और इंडिया के किश्मीर की land को बकायदा अपने कबदे में रखा हुआ है वो भी नजायस लेकिन अब ठीक है उन्होंने भी कहा कि ये नहीं होना चाहिए था बाकी दुनिया ने अभी रिसेंटली यूर्पेन यूनिन के डेलिकेशन वहाँ पर गया उन्होंने का कि सिचुएशन जो है वहाँ पर डेफिनेटली जो है टेंस है लेकिन हम इंडोस्तान के इश्यूस में इंटरफियर नहीं करना चाहते और होपफुली कि जो टेरोरिज चलके अगर हमारे पास समय हुआ तो ये भी जरूर करना है मैंने कई फोटोस देखी है जिसमें पाकिस्तान के फारम मिनिस्टर क्रेशी साब किस तरह खालेस्तानियों को जो एक हजार से ज्यादा खालेस्तानियों को पाकिस्तान ने पना दे रखी है पिछले 30-40 साल से और की तरह उनको अपने घर में रखा हुआ है खूब उनको खाना पीना सब कुछ फ्री अवरिटिंग और किस तरीके से वो गले लगा रहे हैं मैंने रिसल्ली उनकी फोटोस देखी तो ये भी इन से पूछेंगे अगर टाइम सावे हुआ तो जरूर बात करेंगे लेकिन सब स पहले आज जो एक मैं समझता हूँ हिस्टारिकल डे हिंदोस्तान में है वो है जमू कश्मीर का कम्पलीट मरजिंग विद दी होल इंडिया ताहिर सब जी दार्ट सब मैं इस सिल्से में सिर्फ भारत कोई नहीं पूरे रीजन को मबारक बात देता हूँ वजह ये है कि अग के हक में नहीं है चीन तो और उसकी रीजन है खास अगर पाकिस्टान समयता है कर ऐसा होने से उनके इंट्रेस्ट हराब हो बेऊ तो वो घलत समयते हैं ये पाकिस्तान पर इंट्रेस्टमें है कि ये मसला ऐसमें कावाल हुज हो जाई और जो आज कॉनसिटुशन के पॉंट of India from British Raj 1947 से अब तक इस बात की वज़ा से एक मैस रहा है गलत डिसीजिंज रहे पाकिसान ने अगर वहां पर जहादी काम किये जो किये हैं तो उसका पाकिसान को तो कोई फाइदा हुआ नहीं in the long run ठीक है यह तो होता नहीं का पाकिसान को कोई उसका फाइदा हो जाता पाकिसा पाकिसान खुद एक खड़े में जागे रहा है मतलब वहां पे पैसा खर्च करते करते ना अपनी अवाम के लिए खर्च कर सका ना कोई पालीशियां बना सका दुनिया में आईसोलेट हो गया तो इसका अगर तो पाकिसान को फाइदा हो तो हम कहते हैं जी चले उसको फाइ ने आया तो ये एक बीच में एक एंपीडमेंट रही एक रुकावट रही कि ये ये मसला मुदी साब ने इतने बड़े चैलेंज को मैं समयता हूँ ये एक कोह हमालिया का तरा का चैलेंज था जिसको कोई हाथ नहीं डालता था मुझे याद है कि जब पांच अगस को अभी ये बात हो रही है तब भी यकीन नहीं आ रहा था कि लगता था कि शायद ये कल पर सो ये बात कोई कुछ और ना हो जाए उल्टा ना कर दें कि नहीं जी हमारे कहने हम अक्सर ये तो नहीं था लेकि वहाँ पर प्रामिनिस्टर निर्दामूदी भी वैठे होए थे वहाँ डिफेंस मिनिस्टर नात भी थे तो वो सूर्टेहल अनबिलीवेबल थी और आज मैं इसलिए ये कहा रहा हूँ कि ये मुबारक बात सिर्फ भारत को नहीं है अगर अकल हो इर्द गिर्द के हमसायों को खासर पर पाकिस्तान को तो ये उनको भी मुबारक बात कबोल करनी च लेकिन वो उस मैस के बावजूद कश्मीर कभी पाकिसान के पास तो जाना नहीं था कभी भी नहीं किया ना जाना था मैं ये भी स्वाल आपको कर देता हूं बीच में उसका भी ज्वा अब तक के जो अंकड़े हैं जी वो ये हैं कि कश्मीर के उपर हिंदोस्तान टू हंड बिलियन यूएस डॉलर पिछले सतर साल में लोगों के ओपर खर्च कर चुका है 200 बिलियन इसलिए वहां पर सबसे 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 चीज़े मिलती हैं जी और हर आदमी को वहां पर ये कोशिश की जाती है गवर्मन की तरफ से और तीन चार जो वहां की इंपॉर्टन तो नहीं क्रॉप्टिड फैमिली जो थी उन्होंने अपनी बेंतखा प्रॉपर्टी है जो है वो उस पैसे से बनाई है प्यो के में जो के अभी रिशन्टी मैंने पहली पर देखा है कि पिछले दो साल से वहां पर अब पिछले मीने तो बहुत ही जबरतर्स वहां पर प्रटेस्ट ह है हाँ जी याने के पाकिस्तान ने 71 एर्ज में अगर उनी की हालत ठीक कर देता ता आज दुनिया के सामने एक वो नक्षा पेश कर सकता ता कि देखिए जो मेरे पास कश्मीर था उसका मैंने क्या बड़िया हाल कर दिया लेकिन हुआ ऐसा नहीं बलके हिंदोस्तान से भी का क्षाम खराब हुआ देखिए पाकिस्तान जो वहां का कश्मीर है वहां पर क्या हालत बेतर करनी है जो पाकिस्तान के पास अपना में लैंड पाकिस्तान है उसकी हालत बुरी से बुरी हुई है तो बाहर के अलाके की क्या डूइलमेट होनी है जो एक इंटेग्रिल उसका पार्ट होता था बंगना देश उसके साथ किया सुलूक किया अल्टीमेटली वो अलग हो गया मक्सद यह कि अब वहां पे जो लीडर्शिप है खासर पर पाकिसानी जो लीडर्शिप है इस्टैबलिश्मेंट हो प्लिटिकल हो बिरॉक्रिटिक हो उनको ये सोचना है आज एकतर बहतर साथ बात के भई क्या खोया क्या पाया ठीक है यही अल्टीमेट जो सुलूशन था वो वही था जो यॉरप ने लड़ाईयों के बात किया फर्स वर्ल्ड वार, सेकंड वर्ल्ड वार के बाद उन्होंने सोचा कि हम पागल थे जो एकी तरह के लोग थे और हमने एक दूसरे को मार मार के बुरा खाल किया बिलियंज और बिलियंज डॉलर बलके उनकी तो ट्रिलियंज डॉलर ठीक ठीक है नजी वो बरबाद हुई फिर उन्होंने सेकंड वर्ल्ड वार के बाद चीज़ों को रीकंसाइल करना शुरू किया और फॉर दा पास फिर फाइव सिक्स डेकेड़ फाइनली वो चीज़ों को लेकर आए पाथ पे और अब आप देखिए कि उनकी खुशाली का क्या आलम है ठीक है कामसकाम वो गले तो नहीं कट रहे एक दूसरे के खलाफ जसूसियां तो नहीं हो रही एक दूसरे के खलाफ बुरा हाल तो नहीं हो रहीं मैं इसमें थोड़ी से बात करूंगा भारत में जो बात की मेरे पस है अदादो शमार तो नहीं है कि डिर दो सो बिलियर डॉलर अगर भारत ने कश्मीर पे लगाया है तो मैं ये भी दावे से कहता हूँ कि भारत की तब की लीडर से मूदी सरकार की पहली वाली मत उससे पहली तक वो ज्यादातर पैसा भारत में भी अनफर्चुनेली जाया किया है उन्ही कुरॉप्ट लीडर सके हातों और उसी तरह के वो जो थे ना खरीदो फरॉक्त करने वाले जो लोगा जो दोनों तरफ खेलते थे थे ठीक है निगी तो मतलब वो पैसा भी जो मैं समगता हूँ कि भारत का वाइजली खरच नहीं हुआ अगर भारत का पैसा वाइजली खर्च हुआ है तो वो आर्मी पर हुआ है चुकि भारत की जो आर्मी है वो तो एक प्रफेशनल आर्मी है उसको तो काम करना है ठीक है वो अपने सरक्मस्टांसें में जैसा भी काम कर सकते थे जो जैसा हुकम होता था वो करते रहे हैं on the other hand पाकिस्तान जैसे मैंने का कि पाकिस्तान को अब तक सैडली अब तक इतनी बड़ी कौस्ट देनी पड़ी एक तो मुलक का अदा हिसा गया दूसरा जो इस वक्त मुलक रह गया है वो किसी सूरत पर भी काबू में नहीं है तीसरा अवाम का बुरा हाल है दुनिया में पाकिस्तान की जो पेचान बनी हुई है सैडली कि वो एक टेररिस्ट कंट्री के तौर पर विचाना जाता है मैं इसलिए सैडली कर रहा हूँ कि ये ऐसा नहीं एक ऐसा है नहीं अनफ़र्चूनिली चुके वो उनके फरंट फेसे इस टेररिस्ट इस्टैबलिश्मेंट से लेके लचकर टैबा तक या जैशे महमत तक तो इस सारी सिच्वेशन में पाकिसान को आज ये सोचना है आज के हिस्टॉरिक दिन में ठीक है बलंडर पुलिटिकल भारत में भी रहे पाकिसान में बेताशा रहे मगर पाकिसान ने मैस बाथ किया इ एक इंच भी नहीं ले सके तो इस सारे खेल का हासल रसूल क्या था ठीक है हासल रसूल ये निकला ना कि आज भारत ने कॉंसिटूशनली यूनियन टैरिटीज बना दिया है ठीक है मतलब वो बात कोई कहता है जी मसला कश्मीर का हल मैं कहता हूँ हाल तो छोटा लफज है मस कौन से खाबों में रहने वाले कश्मीर हैं या कश्मीरी क्यादत है जो ये सोचते हैं कि अभी कोई हल है बाकी, अब क्या हल रह गया यूनियन टैरिटریज बन गई पूरी दुनिया नहीं बोल रही तुछ तो क्या हल रह रह गया आप ने नहीं एक वोज बोला, कि हिंदृ पाकिस्तान की आर्मी जो है वो प्रफेशनलिजम से काम करती है जी और पाकिस्तान की आर्मी जो है उसके बारे में अपने ही कहा लेकिन पाकिस्तान की आर्मी में आगए भी कई बार आपने कहा कि वो ज्यादा बिजी रहती है फिल्में बिनाने में टीवी सीरियल बिनाने में या बिजनर्वार्ट रन नएंड में अफ़ानस्तान हो कश्मीर हो तो प्राक्सी वार्ट जैनल या या लोगों को जो है वो हमने देखा की कई चोटी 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 पटे हैं या लोगों को त्यार करके सी के तुरू हिंदोस्तान में बहिच दो या कश्मीर के तरफ से हिंदो सतान में भीज़ दो या कोशिश करो कि हिंदोस्तान के जो अंदर के लोग जो बाहर गए हुँवे उनको पाकिस्तान में रखे उनको ट्रेन करके हिंदोस्तान में मतार्ब आप जो है आप तो पर्फेशनलिजम नहीं डॉब्ट करना लेकिन इस किसम के पंगे जो लेते रहना और अपनी बलोचिस्तान की उनकी प्राप्लम है मैं कराची के बारवे पढ़ रहा था कि कराची तो ऐसे लगता है जैसे वो पाकिस्तान का ही सही नहीं है तो यह जो वहां पर मुश्किलाते नजर आ रही हैं यह मुश्किलाते हैं आपको नजर आती हैं कि आने वाले टाइम के ओपर वो हिंदोस्तान के तो चलो हिंदोस्तान तो बहुत बड़ा आप कंट्री है हिंदोस्तान के ओपर तो थुनहों नने क्या ठैक करना और यह हमेशा कहे जाना कि हमारे पास नूंकरीर नूंकरी बहुत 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 बड़े फुलिषनेस है तो आपको क्या लगता है कि उनके पास इतना resources आने वाले हैं या इमरान खान जो है वो इतना काबल है या उनकी establishment उसको इतना काबल बना रही है कि वाने वाले टाइम के उपर हिंदोस्तान के हर किसम के decision में interview कर सके और हिंदोस्तान का मकाबला कर सके नहीं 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 देखिए वो काबलियत तो दुनिया ने देख ली ना इमरान खान के मतलब मजीर काबलियत क्या देखनी है कि जब इमरान खान आई से कोई 14-15 महीने पहले office में आये थे तब पाकिस्तान का तब भी बुरा हाल था economically भी international image के तोर पर भी और strategically भी और political जो turmoil जो चल रहा है ठीक है पाकिस्तान में ये challenge चल रहा है कि वही IMF ने अभी उनकी फिर वो inspection करनी है ये challenge चल रहा है कि वो जो फैटिफ है उन्होंने उनको यानि एक तरह से last warning दी है हाँ फैबरी तक ठीक ठीक फैबरी तक की दी है in fact जो papers पाकिस्तान ने submit कराने है वो दिसमबर के third week में जमा करवाने है यानि उसके बाद वो मतलब इनके पाद थर्ड वीक दिसमबर तक है अपनी कारवाई submit करने का ये हम क्या कर रहे हैं क्या वो तो फैसला चुकर करिस्मस की चुटियां न्यू येर की चुटियां उसके बाद उनका जलास होगा तेकि पाकिस्तान का का क तो front face है ठीक है तो आप ने ये पूछा कि क्या इनके पास कोई ऐसे resources या ऐसी power आने वाली है कि ये भारत को और challenges देंगे जब इनके पास जरा बेतर resources थे बेतर power थी तब ये भारत को challenge ना दे सके तो अब ये क्या challenge देंगे ठीक है ना अब तो भारत ने मैंने जैसे अबी ड बात है कि मैंने ये हमेशा सोचा कि ये क्यों इतना बड़ा काम रहा कोई इतना बड़ा काम भी नहीं था मुदी साम ने अंजाम दिया था तो इसका मतलब यह है कि ये doable था मेरा ख्याला है सबसे बड़ी जो गलती हिंदोस्तान की सरकार ने किया और वो भी Congress ने जब कार्ग इन उसके practical नहीं किया क्योंकि कार्गल की वार का सबसे बड़ा इनके पास excuse नहीं reality थी कि ये लोग कभी भी बाद नहीं आएंगे और अब हम नहीं इनको law करेंगे अब हम इनको अपने में total constitutionally merge कर देंगे और इनका कोई special status नहीं होगा that was the time in 1997 or 1998 they could have done it very easily लेकिन फिर भी उनको लग गए 20-20 सार उसको बनाने में उसको ठीक करने में क्योंकि देखिए जो हिंदोस्तान की परानी government थी वो appeasement में बहुत पड़ी हुई थी उनको ये होता था कि इस community को appeas करते रहें तो हमें बहुत जो है राज करने का time मिल अब हो appeasement के time जो है जो है वो zero हो गए अब तो question यह है कि आप राज कैसे करना चाहते और कैसे करोगे आप में वो काबलियत है राज करने की या नहीं है अब लोग जो है वो सीधा स्वाल करने लग पड़े हैं कि अब appeasement बहुत हो गई और आने वाले time में difficulties आएंगी हिंद लेकिन ये ये होना ही है पहले भी हो रहा था ये होगा लेकिन अब जब बंद होगा तो फिर उसके बाद कर भी नहीं होगा देख्टर देखिए बाद अपीजमेंट के जहां तक बात है एक होती है appeasement के challenge आपने दुनिया को या certain community को सिर्फ खुश करना है लेकि जब appeasement का मकसद सिर्फ और सिर्फ वोट ही लेना जैसे आप में राज के लिए तो इसका मतलब यह है कि आप से ज्यादा सेलफिश कोई नहीं है बेलकुल पिर पुलिटिकल पार्टी या जो सियासी नेता हैं वो क्या कर रहे हैं वो खेल रहे हैं सेंटीमेंट से कहल रहे हैं अच्छे ज अगर आप या मैं एक दूसरे के हाथ में खिलोना बन जाएंगे तो जो खिलोना बना रहा है वो तो काम्याब है ही है जो खिलोना बन रहा है उससे बड़ा उलू तो कोई नहीं है ना उसको तुस्तान में यह जो धार में मतलब संस्ताय हैं या जो धार में ठेके दार हैं य हमेशा ही लोगों को अलू बनाते रहें और आज भी उनकी कोशिश है अलू बनाते रहें हिंदुस्तान में ये जो तबका था मुस्लिम तबका जो इस वकत बीस बाइस क्रोड के करीब है ये कभी का फाइनेंशली इंडीपेंडनेंट हो जाता लेकिन जो उपर की वन आज़नामिजम तो मैं अब अब क्या हम एक्सपेक्ट करते हैं उन से अब थोड़ी सी हमें चेंज आ रही है एक शिफ्ट आ रही है सोच में नज़र जैसा के पिछले एलेक्शन में देखा कि मूदी साब के साथ मुस्लिम कम्यूनिटी जुड़ी इसी तरह हम ये कश्मीर क मसला पर देख रहे हैं अब्रोगेशन आर्टीकल 370 के बाद जो मुस्लिम लीडर्शिप है एक रास्त अबारत उन्होंने मूदी जी का साथ दिया स्वाए एक दो जो होते हैं लीडर जैसे अवैसी साथ लेकिन इवन अवैसी ने भी ये कहा कि पाकिस्तान की तरफ से टेर् एंटी इंडियन हो गया ना ठीक है ना जी अच्छा देलते हैं चाहे हो मैं वैसे अवैसी साथ से या बहुत ज़्यादा डिस एगरी करता हूं लेकिन मैं यह नहीं समझता कि शायद वो एंटी इंडिया है ठीक है जी वो उनकी एक अपनी सोच है जो जो मेरे नजदीक कोई वाइज नहीं है लेकिन वो ऐसा नहीं ममकिन है कि पाकिसान के साथ जा के मिल के जाने वाले चुशकर उन लोगों ने भी पाकिसान का हाल देख लिया है पाकिसान अपनी इसलामिक लीडर्शिप में अपने आपको बरबाद किया ठीक अभात अब भारत की मुसलिम और वर्किंग क्लास भी है, लेबर क्लास भी है, तो वो जो सारी लेयर्स अपने अपने कांटेक्स में चीजों को देखती है, लेकिन मिजोरिटी अफ दा मुसलिम्स इन भारत, दे आर प्रो भारत, यह अगर कहीं से कोई मतलब को पाकिसान का जंडा उठाने की बात आती है, क कोई फरिंज ऐलिमेंट्स हैं, जो सरह की यह बात करते हैं, तो भारत की जो मुसलिम कम्यूटी है, वो आपके सवाल पे क्या उनको अकल आ रही है, बिलकुल वो बहुत पहले भी बाशाओ उर्ते, मैं यह नहीं कहता कि पहले बाशाओ नहीं थे, मेरे बहुत सारे दोस्त है बारत में सिणात्रम दर्म के भी, मुस्लिम दर्म के भी, सिख दर्म के भी, और वो एकी लेवल पर सोचते हैं जब भारत की बात आती है, और वो पके बारती है, मुझे उन पर कोई ये शक नहीं है, अब देखने वाली बात यह है, कि आगे आने वाले समझ में, वो प cooperation आज यहां मैं एक बात और करूँगा, खिलोना बनने वाला जो मामला है, कम्यूटी का सिर्फ भारत का नहीं है, तुरू आउट दे वर्ल्ड है, आप कैनिडा में देख ले, मतलब लिब्रल की खास पॉकेट्स हैं, कंसरवेटर पार्टी की खास पॉकेट्स हैं, हर पार्टी की अ देखता नहीं है, इससे ज्यादा चीजों को आम आदमी तब देखता है, जब पानी सर से उपर घुसर जाता है, जैसा कि बारत में होगा, उन्हों ने देखा कि हमने समाजबादी, या कांग्रिस, या ममता बैनर जी के जंडे तले, हमने आवी तक क्या पाया, पाया कम, खो करने का नाम है, नेचरली रीजिनलिजम जो है, वो अब टो सर्टन एक्सेंटर रोल प्ले कर सकता है, लेकिन रीजिनलिजम भी तब ही रोल प्ले करता है, अगर जो रीजिनल पार्टीज हैं, वो लोगों के लिए काम करें, अपने और अपने परिवार के लिए काम ना करें हिंदोस्तान की सबसे बड़ी इस वकर जो प्राब्लिम रही है वो यह यह रही है कि जब लोग पावर में आ जाते हैं तो वो सब अपने आदमियों को आगे ले आते हैं अपने बच्चों को अपनी फैमली को मैं अभी डीजन्टी एलेक्शन हुए महराष्ट्रा में तो छे म अबादी है यह यह एक ऐसा ऐसा इशू है जो कि मैं समझता हूँ बहुत खतरनाक इशू है पॉलिटेक्स में यह फिर किसी दिसक्रास करें कि अभी तो आप बात यह कर रहे हैं कि पाकिस्तान का जो इस वकत इशू है मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान के लीडर पाकिस्तान की establishment और इमरान खान को तो मैं कुछ समय तेंड मैं समय ता हम वो तो बिलकुल ही फरंट फेस है अम अम अब वो तो जैसे वो पढ़ा देते हैं जैसे चबी दे देते हैं वैसे वो बोल देते हैं मुझे लगता है कि अब उनको भी अंदर से समझ आने शिरू हो गया कि किश्मीर का इश्यू ताब हो गया खतम उनको वैसे पहले दिन से पता था कि यह खतम चुका है वो सिर्फ पॉब्ली कंजमिशन के लिए बोल रहे थे अब आपने रखूंस ताब तर देखिये जो मैंने काई जी अमरान घान साब तो रोते तो उनके उपर भी दोल मौड़ा था शेयर कोई लोग माँ सुनते हैं तो फिर उनको ये भी पताना पड़ना था कि जो बलोच हैं आट दस मिलियन वो भी हमने अंदर रखे होए हैं उनकी जिन्दगी भी अजाब है जो पचास साथ मिलियन महाजर हैं वो भी हमसे नराज हैं कोई बीस तीस मिलियन जो पच्टून हैं वो भी हमसे नराज हैं तो वो अपने ही मुसलमान भाई बैनों से नराज है तो ये तो खर ना खत्म होने वली स्टोरी है कश्मीर के मामले में उनको पाक्टूक्स अब ये अंदेयर तो पता था जब ये अब्रुकेशन होई पूरी दुनिया को ये पता था पूरी दुनिया के राही पाकिस्तान को भी पता था कि ये मामला तो खत्म हो गया है पबलिक कंजमशन के लिए बोले जब बोलने के एक्टिंग की तो वो एक्टिंग में भूल गए कि असल रियालिटी क्या है फिर यू एनो में जा कि उन्होंने पबलिक कंजमशन के लिए ये ज्यादा शोर डाला कोई तर्की और मिस्टर महतीर मुहमद की थोड़ी बहुत हमायद भी ले ली उन दोनों को भी हमायद करना महंगी पड़ी चुकि भारत एक मजबूत एकानुमी है तो भारत एक काफी कांट्रेक्ट्स कैंसल कर दिये दोनों मुलकों के साथ ही अच्छा वो भी जड़र ठंडे पड़ गए और अब आप देख रहे होंगे कि इमरान खान साब आप ज्यादा ज्यादा ये कहते हैं कि इंटरनेशनल मीडिया को कोई शर्म नहीं हारी बात करें इंटरनेशनल कम्यूनिटी खमोश है अच्छा पहले वो ये कह रहे थे जी कि भारत में अब ये जरा कर्फियो इज आउट होने दें आप देखिएगा जिनोसाइड चुरू हो जाएगा कोई कुछ भी नहीं हुआ बो ये कह रहे हैं कुछ दिनों से वो ये बारत बुरा करर रहा है ये तो वो कहते हैं ठीक है यह तो पब्लिक इंसम्शन के लिए इंटर्साइड लेकिन वो साथ यह भी बात करते हैं पाकिसानियों को कि मैं यह इजाज़त नहीं दूँगा कि कोई जाके जहात करे जोको उनको यह पता है कि ऐसा करने के सूरत में लेने के देने पड़ जाएंगे क्योंकि आ लड़ी फैटफ की बात हो रही है दूसरी बात हो रही है नहीं पलवामा के बात देखा ना बाला कोट में जस तरह का स्ट्राइक हुआ और इंडिया जब उन्दर आया तो यह अंदर जाके इन्होंने कोच उनके ठिकाने किये नहीं अभी पर्सों की बात है डॉक् पिश्मीर में बिचारे मारे गए है थीक है नहीं जी उसी दिन जिस दिन ये यॉर्पियन पार्लिमेंट का डेलिगेर्स अनौफिशल विजर्ड कर रहा था ठीक है तो वो ऐसी कारवाईयां यह नहीं है कि यह कोई आजकल हो रही है डॉक्स आप एक क्रेड़िट तो जाता है बलके बहुत बड़ा करेड़िट जाता है महुदी सरकार को कि इतना बड़ा डिसीजन भी किया उसके बाद चीजों को कंट्रोल में भी रखा हुआ है सिपिल आउट नहीं होने दिया कि किसी किसम का जो वाइलन्स खौफ जो होता है ना मैस लेवल ठीक है चुट-चुट चुट-चुट-चुटे वाओधें उतने वाइलन्स खौफ जिए चुट चूट शुटे वाकिशन आयरोस होने वाले वो भी यब आपको नजर नहीं आ रहे है नहीं आपको किया हाँ ही यह होंगए लेकिन एक दो साल के बाध पिर कभी नहीं होंगए हैं यह यह बात मैं म गुलाब के फूल उगाएंगे ठीक है वो वहां पे जो नफरतें भोई हुई है जो टेररिजम की प्रॉक्सी भोई हुई है वो चलेगी जैसे पिंग पॉंग होता है थोड़ी बहुत चलती रहेंगे लेकिन आप उस पिंग पॉंग को भी देख लीजिए कि पहले की जो पिं की बाद की सिच्वेशन यॉर्प में बनी अब पाखिसान को यह सोचना है कि हम किस कॉस्ट पे कर रहे हैं चुक्छ चलिए अगर अवाम की उनको परवा नहीं है पाखिसानी अवाम की परवा नहीं है चलिए कोई बात नहीं रहेंगे ना इस्टैबलिश्मेंट खुद नह एक लास स्वाल बिपोर वी ली वो जो असली बात है किस तरीके से यह वहां पर खालत रहने हो रहे हैं वो तो करेंगे अगले हफते बात क्योंकि तब बाबा गुनानक देव जी कभी पांसों पचास में बढ़ दिया उसके बारे में थोड़ी सी बात करेंगे और यह जाते हुए एक स्वाल पैदा होता है कि साओधी अरेबिया पाकिस्तान यह समझता कि साओधी अरेबिया सबसे नजदीक है मेरे साथ साओधी अरेबिया हमारा बड़ा भाई या चोटा भाई या मुझे नहीं पता वो क्या समझते हैं लेकिन साओधी अरेबिया ने जिस ढ बिलियन वहां पर इन्वेस्ट कर चुके हैं 20 बिलियन पहले 13 बिलियन था फिर 20 हो गया और किस तरीके से आज अगले साल या अगले साल तो आ गया अगले साल हिंदोस्तान की और सौधी अरेबिया की नेवी इकठे एक्सरसाइज करेगी यह क्या शो करता है पाकिस्तान को समय यह है कि मैं कितना खून इन से चूज सकता हूं चाहिना थे नो अगले साफ बिलियन लगाया साफ का मुझे सवा सो देट सो बिलियन वापस मिला या नहीं मिला तो चोड़ दो फर्गड़ बाउट इट तो मेरा यह स्वाल है कि यह जो जिसको वह अपना भाई मालते हैं चो अब यह जो दो तीन फैदले हुए हैं इन्वेस्टमेंट का और नेवी का अपसमे कठा जी करना इसका क्या महत्व है और पाकिस्तानी क्या सोईते हैं इसके बारे देखें जी पाकिस्तानी नहीं ने यह मेरा मतलब है जो इस्टैबलिश्मेंट रखिया सोचना है अब उनक जरूरत के हसाब से देखते हैं वो चीजों को बाई करते हैं वो हुलाम बनाने के काईल हैं कि अगर तो तुम खरीदे जा सकते हो तो खरीद लेते हैं पाकिस्तान की इस्टैबलिश्मेंट हमेशा बिकने के लिए तैयार रही मगर सौदी अरब ने देखा कि इस वक्त करनी है तो उसके लिए सबसे जो स्क्योर और पास का इलाका वो भारत है ना सरफ यह की कंपनीयां सौदी हर में इन्वस्ट कर रह है हैं यह ऐसा नहीं है को ग्तेताता है। मतरब सौधी यो तो पारत की बी तो बड़ी बड़ी स्टील कंपनी जो वहाँ पे सौधी अरम इन्वेस्ट करने जा रही है वह पे तो उसी तरह सोच जा रही है कि यहां कुछ तीस बिलियन डालर लगाएंगे तो पचास बनेंगे ठीक है न जी तो अगर लक्षमी मेतल जाते हैं यह स्था के बड़े गृप्स जाते हैं तो उनको तो को सौधी पैसे की जूर्ट नहीं है उनको दिये कभी हमने पैसा लगाना है कमाना है सौधीयों कभी य सौधी अरब ने पाकिस्तान का बिलकुल साथ नहीं किया ओपनली कहा कि यह इंडिया का इंटरनल मामला है और पाकिस्तान इसमें इंटरिफेर ना करे यह भी कहा सेकंड बात वो जो इरान हमने पिछले एक शो में आपने और मैंने एरान और सौधी अरे मीडियेशन के बात सौधी अरब ने ओपनली कहा दो दफ़ा कहा कि पाकिस्तान इस काम में नहाए पाकिस्तान को इसका आने का कुछ तोक नहीं बनता तो पाकिस्तान की इंबैरिस्मेंट वहां पर भी होई एक रीसेंट इंबैरिस्मेंट जो हमें आफ तरेकर पता चली है वो भी मैं आज आप से शेयर करता हूँ. इमरान खान साथ अनओफिशली तीन चार दोरे की है. एक ओफिशल था और गालबन तीन अनओफिशल दोरे की है. मतलब अभी रिसेंटली जब मोदी साथ गए हुए थे लास्ट वी मिलने और वो खासी बड़ी कांफरेंस थी. वहां पर जा मिलने तो इम हमारे पस हर हफ़ते मूँ उठा के चले आते हो. तो वी डूंट अव टाइम फॉर इट. ठीक है? तो उन्हों ने इंकार कर दिया. तो मक्सर ये है कि साथी और खुद पाकिस्तान के फार्म मिनिस्टर पाकिस्तान के इवन प्राइम मिनिस्टर इमरान खान बार बार कह चु हैं. उनके इंटरस्ट अब कुछ और हैं. ये बात भी वो कह चुके हुए है. तो ये डॉक्सर अब कोई सीक्रट बात नहीं नहीं. अब ये है कि ये फिर भी अपना पाकिस्तान की इस्टैबलिश्मेंट या फ्रंट फेश इमरान खान कोई नों को तल्लक पुराना बहार की कोशें रखते हैं. करते हैं. और सौदी अरब ये उनको थोड़ा बहुत लिफ्ट करा देता है. मगर ये बात अब विलकुल ओपन है. कोई ड़की चुपी नहीं है. कि सौदी अरब उस रीजिन में कहां बिजनस करेगा. चूँके चीन में भी बिजनस करना सौदी अरब के लिए रिस्की है. भारत में कोई रिस्की नहीं है. ठीक है नहीं जी. ना भारती बिजनसमेन उनके लिए थ्रेट हैं. ना भारत उनके लिए थ्रेट है. तो अफकोर्स उनका नैचरल अलाइंस तो भारत के साथ होगा. और जो नेवी की जो एक्सरसाइज होने हैं. नहीं on board with America है और अमेरिका जो है इस सारे नेवी एक्साइज़ में तो साओधी अरब को इंकरज करेगा भारत के साथ काम करने के लिए चुकर सही जन्में अमेरिका ने भारत को एक तरह का अनओफिशल कस्टोडियन बना दिया हुआ ये भी बात पूरी दुनिया पर कलियर है ठीक ह और अमेरिकान इंडियन इंटरस्ट जो जॉइट है उनको भी मेंटेन रखने के लिए सेव करने के लिए और वो आस्ट्रेलिया तक है साओधी अरब चुकर वो जो बहराय अरब बोलते हैं अरबियन जो सी है वो उस से लेके ऑस्ट्रेलिया तक अभी ये ये पांच छे लो अमेरिका तो वो एक इतना बड़ा एलाइंस है उसमें तो मतब पाकिसान इस नो वेर वो चाइनों को भी करीब नहीं आने देंगे तो वो कहानी में जिस तरह कश्मीर की खत्म है न डंडील है वो भी डंडील है बहुत बहुत धन्यवार ताहिर साहब अगले अफ़ते फिर आप से मलाकात होगी आज जाते जाते मैं फिर एक बार मेरी गुड विशिज हैं बहुत ही बिमार हैं पाकिस्तान के एक्स प्राइमिनिस्टर नवाज शरीफ I hope he comes out of it उनके प्लैटलेक्स जो हैं बहुत ही नीचे जा चुके हुए हैं और वो लगता है काफी डेंजर में है I just hope that he recovers और यही कहेंगे कि इसी तरह हम अपने independent views बगार किसी की मदद के ताहर साब और मैं इसी तरह अपने views आपके सामने पेश करते रहेंगे आपके comments हमेशा की तरह हमें एक new enthusiasm देते हैं Thank you very much for watching in the past and looking forward to see you and listen from your comments in the future also. Thanks a lot.